हलो फ्रेंड्स गोडियूनिंग आज हैं आपके लिए हिंदी साहित का दूसरा वीडियो लेके आए हैं जिसमें 50 महत्पूर्ण कोश्चन होगे और इसके पहले वाले में भी 50 कोश्चन थे तो टोटल 100 कोश्चन अभी तक प्रवाइड हो चुके हैं तो चलिए अगर अभी त अगर आपने माँ चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करें चलिए देखते हैं पहला कोश्चन यहां से इसके पहले एक से 50 तक हम पहले करवा दे थे तो 50 से लेके 100 तक कोश्चन करवाएंगे टोटल 50 कोश्चन तो देखिए पहला कोश्चन क्या है हिंदी पत्त्रिका कादंबनी के संपादक कौन है तो हमारा इसमें पहला ओप्सन सही हो जाएगा राजेंद्र अवस्थी दूसरा कोश्चन देखते हैं निराला को कैसा कभी माना जाता है तो निराला को कैसा कभी माना जाता है करांतवादी कभी करांतगारिय करांतवादी कभी मा ना जाता है तो भी option समारा सही होगा next देखते हैं कभी कालिदास की अभिगान सकुन तलम का हिंदी अनुवाद किसने किया तो कालिदास की जितनी विरच्माय थी लगभग तीन चार चना है उनका अगर पूचा जाता है कि अनुवाद किसने किया था तो राजा लचमर सिंग नेक्स्ट देखते हैं किस काल को स्वन्ड काल कहा गया तो भक्तिकाल को स्वन्ड काल कहा गया था वुकि भक्तिकाल में सबसे अच्छे कभी सबसे जादा मात्रा में आय गये थे भक्तिकाल को दो भागों में सबूर और निर्गूर दो भागों बांटा गया फिर सबूर द देखते हैं हिंदी गद्ध का जनवताता कि से कहते है तो हिंदी गद्ध का जनमदाता भारतन धरी चंद को लाचा जाता तो उसी अपसुन हमारा सही होगा next question के चलते हैं सोरदास के गुरू काउन थे बहुत important question कई बार पुछा जा चुका है बल्लवा चार जी को सोरदास का गुरू माना जाता है next देखते हैं कामायनी किस प्रकार की गरंथ है तो कामायनी महाकाब्य है जो कि जै संकर प्रसाद जी की द्वारा लिखा गया है और बात कहते हैं चम्पू किसे कहते हैं चम्पू काब्य किसे कहते हैं जिसमें गद और पद दोनों ही मिस्सित होती है गद और पद दोनों से लिए मिस्सित होती है उसे हम चम्पू कहते हैं याद रखेंगे तो हमारा इसका C options सही होगा कमायनी को महा काव बे कहते हैं अगला देखते हैं गागर में सागर भरने का कार किस कभी ने किया तो गागर में सागर भरने का काव बिहारी जास ने किया क्योंकि इनकी केवल एक मात रचना थी जिसे हम सतसई के नाम चलानते विहारी सतसई इसी रचना से यह बहुत ज्यादा विख्यात हो गए थे नेक्ष्ट देखते विद्या पती की पत की पदावली की भासा क्या थी तो मैथली मैथली इनको मैथल कोकिल भी गहते हैं इनको मैथल कोकिल भी कहा जाता है मैथल कोकिल भी कहा जाता है बहुत इंपोर्टन है यह भी नेक्ष देखते हैं बिहारी किस राजा के दरवारी कब थे बिहारी दास किस राजा के दरवारी कब थे तो जैसिंग के और बिहारी दास रीत काल के कभी थे यह याद रखेंगे कि बिहारी दास के सम्मंद किसे तो रीत काल से सेस कादंबनी के रचैता कौन है तो सेस कादंबनी के रचैता अलका सारा वगी है नेक्ट देखते हैं राग दरवारी उपन्यास है रागदरवारी किसके उपन्या से बहुत ही important है इसे याद रखेंगे very important question रागदरवारी के रचनाकार गाउन है स्रीलाल सुकल जी next question देखे तुलसी दास किसकी करती है ये भी बहुत important इस बार यूपिटेट में भी ये questions पूँछा गया है तो निराला जी सूर कांते बाठी निराला जी तुलसी दास के रचनाकार है अगला देखते हैं धुरूस वामनी किसकी रचना है तो सबको पता है कि धुरूस वामनी जैसंकर परसाद जी की रचना है next देखते हैं संसत से सड़क तक किसकी रचना है very important question है कि संसत से सड़क तक किसकी रचना है तो किसकी रचना है सुदामा पांडे धुमिल की next देखते हैं गंगा छवी वलडन कविता के रचनाकार का उन है तो गंगाच्छावी वर्डन कविता के रचनाकार भारतेंद वहरिश्चंद जी है अगला देखते हैं अपूर्वा किसकी क्रती है वेरी इंपॉर्टन्ट अपूर्वा केदार नाथ अगरवाल जी की क्रती है धाई घर किसकी क्रती है ये इस बार UP ASI में पूंचा गया question है तो ये हमारे लिए भी बहुत important है क्योंकि इसके लिए साहित एक अदमी award ही मिला है तो ठाई घर किसकी रचना है तो गिरिराज किसोर जी की अगला questions देखते हैं वीरो का कैसा हो बसंद बहुत ही important पीरो का कैसा हो बसंद ये किसकी रचना है तो सुभद्रा कुमारी चौहान जी की अगला देखते हैं मिट्टी की वारात मिट्टी की वारात ये ही important रचना है इसके लिए साहित एक अदमी पुरुस्कार मिल चुका है तो एक इसकी रचना है सिव मंगल सिंह सुमन जी की next question देखते हैं मिखित मैसे कौन सा प्रबंद काब है प्रबंद काब एक कौन सा है रामचरित मानस प्रबंद मतला वो होता है कि सुरू से लेकर अंत्तक किसी चीच को एक सुबवस्थित ढंग से दिखाना तो प्रबंद काब कहलाता तो रामचरित मानस प्रबंद काब है किस के द्वारा लिखा गया है तुलसी दास जी द्वारा तुलसी दास जी द्वारा रामचरित मानस में कितने काब है तो साथ काबन कुमर नराहर ये भी बहुत ही इंपोर्टन्ट है वेरी इंपोर्टन्ट ये भी इंपोर्टन्ट है तो कुमर नरायन जी को आत्म पचना कौन सी है आत्म जी नेक्ट देखते चांद का मूँ टेड़ा बहुत ही इंपोर्टन्ट है कई बार कुम जाजा चुका है तो इसके कौन है गजाननमाधो मुक्तिबोध जी नेक्स्ट कोश्चन यामा के रचाईता कौन है तो यामा के लिए महादेवी वर्मा को ग्यानपीट पुरुसकार दिया गया था और ये ग्यानपीट पुरुसकार पाने वाली हिंदी की प्रथम कवित्री थी कभी इत्री थी ठीक नेक्स्ट कोश्चन देखते हम निमलिखित में से कौन से रचना अटल विहारी बाजपेगी नहीं है बहुत इंपॉर्टन क्योंकि इनका इनकी हाली में निधन हुआ था इनका 16 दिसंबर को और इनका जन 25 दिसंबर को हुआ जिसके वो पलच में सुसा संदिवस्मन आते हैं तो अभी तक है बहुत चर्चित है इसलिए इनकी रचना है पूछने के आसार पड़ जा रहे हैं तो देखते हैं इनकी कौन से रचना नहीं है तो राजनीत की लप्टिली राहें बहुत इंपॉर्टन ये याद रखेंगे इनकी है संसद में तीन दस रिखते हैं गलत यूगं का चैन करो कौन सा रचना कौन सी रचना किस कभी की नहीं है तो हमें बताना जो नहीं है जो गलत है तब अगले पहले देखते हैं कलम का सिफाही अम्रतलार नागर की सही है कला और बुढ़ा चांद सुमित्रन अंदन पंत की ये भी इंपॉर्टन है बहुत ही इंपॉर्टन रचना है दो चटाने हरिवंस राय बच्चन की ये भी सही है और गलत कौन सा है खूटियों पर टंगे लोग ये किस की है प्रेम चंद जी की नहीं है ये है सर्वेस्वर दयाल सकसेना की सर्वेस्वर दयाल सकसेना की याद रखेंगे नेक्स्ट देखते हैं इसमें गलत कथन का चैन करना है तो गलत कौन सा है मगद स्रीकांत ये भी सही है अर्द नारिस्वर विश्लु प्रफाकर ये भी सही है और बहुत ही इंपॉर्टन रचना है ये दूसरा देखते है नीला चान सिव परसासिंग की ये भी सही है दुख्खम सुख खम किस्वना सोबती ये गलत हो जाएगा ये कृष्वा सोबती की नहीं है अगला देखते हैं ग्यान पीट प्रुसकार किस छेटर में किस रेश्ट कार के लिए याता है तो ग्यान पीट प्रुसकार बहुत ही सर्वकोशन है कि साहित के लिए दिया जाता है अगला देखते हैं कि प्रेम सागर के लेखा कौन है तो लल्लूलाल वेरी important question है next question देखते हैं कब तुलसी दास ने अपनी रचनाओं में किसका वर्डन किया तो तुलसी दास जी राम भक्ति के कभी थे तो इन्होंने राम का ही लेक किया है अगला देखते हैं त्याग पत्र किसकी रचना है बहुत ही important है त्याग पत्र जैनेंद त्याग पत्र सुनीता यह सब जैनेंद की रचना थी फड़िस्वर ना त्रेडों की सबसे बात करेंगे तो इनकी मैला आचल मैला आचल बहुत बार पूंचा जा चुका है नेक्स्ट देखते हैं ग्यान पिट पुरुषकार में कितनी राश प्रदान की जा चुकी यह भी पूंचा हुआ कोश्चन है यूपे एसाई में पूंचा जा चुका है इसके बारे में तो हम बात करते हैं ग्यान पिट पुरुषकार में कितनी राश पैसे दी जाती हैं तो ग्यारा लाग रुपए प्रदान की जाते हैं इसके सास्त्र पत्र जाता है और वाग देवी की मूर्ति भी वाग देवी की कांस दहाती बने होती जो वाग देवी की मूर्ति प्रदान की जाती है नेक्स्ट देखते हैं मजदूरी और प्रेम किसकी रचना है तो सरदार पूंड सिंकी अधला देखते हैं हिंदी की पहली कहानी लेकी का कौन है तो बंग महिला, ये भी इंपोर्टन कोर्षण है अधला देखते हैं खड़ी बोली के सरवर्थम लोग 구eren कवी कौन है, तो आयवधियसिंग उपाद्ध्याय इन्होंने परतम महाकाबि खड़ी बोली का लिखा था तो प्रत्म महाकाबिक जो की प्री प्रवास है प्री प्रवास का रचनाकार बहुत वार पुंचा गया है धसमी उपद्ध है जी हो जाएंगे नेक्ट देखते गोदान किसकी रचना तो प्रेम चंद जी की रचना है तो भी हमारा उसन सही हो तो हबीब तनवीर की इस पर स्याम बेनेगल में मुवी बनाई थी तो यह हमारे लिए बहुत इंपॉर्टन है हबीब तनवीर की नेक्ट कोस्टन देखते हैं ग्यानस रई साखा के कभियों को किस नाम से आना आता था किस नाम से आना आता है संत कभी नाम से अगला देखत कि कि से का जाता है तो स्वयम्भु को अभरंस का बाल में कहा जाता है नेक्ट कोशन देखते हैं चंदबरदाई किसके दर्वारी कभी थे। चंद परदाई प्रतिवीराज चवहान के दरवारी कभी थे ये प्रतिवीराज चवहान के यहां कभी दाय लिखते थे ये वीर रस और संगार रस के प्रमुक कभी थे वीर और संगार के प्रमुक कभी थे अगले देखते हैं रीत काल का वा कौन सा कभी है जिसने अपनी एक म भरी थी अगला देते कठिन काव वेकाफ रेत किस कभी को कहा जाता है तो कठिन काव वेकाफ रेत केसो दास जी को कहा जाता है next question दिवेदी युक का नाम करन किसके नाम पर हुआ तो महावीर प्रसाथ दिवेदी जो कि कहां के रहने वाले थे राय बरैली के दौलत प्रुग्राम से अगला दिवेदी मैथिल कोकिल किसे कहा था तो विद्या पति को मैथिल कोकिल कहा जाता है next question बहुत important प्रकृति के सुक्मार कभी है सुमित्रा नंधन पंत जी अगला question एक भारती आत्मा किसे कहा जाता है तो माखानलाल चत्रवेदी को यह बहुत important question है कता समराठ किसे कहा जाता तो कता समराठ किसे कहाता प्रेम चंदर जी को अगला देखते हैं कि हिंदी भासा की जननी किसे कहा जाता है तो हिंदी भासा की जननी संसक्रतों कहा जाता है क्योंकि संसक्रत से ही बहुत सी भासाओं का जन्म हुआ है यह हमारा टेस्ट समाप्त हो गया है अगर अभी तक आपने हमारा चैanel सब्सक्राइब नहीं को तो प्लीज सब्सक्राइब कर दे उर अगर इस वीडियो की पीडिये चाहिए तो नीचे लिंक में इसका हम दिस्क्रिप्स & दिये रहे हैं इसका लिंक दिये रहे हैं आप वहां से डाउनलोड कर सकते हैं